आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
देखिए, हमें जो क्वेश्चन दिया हुआ है वो इस प्रकार दिया हुआ है कि नीचे दी गई तालिका छह विभिन्न कंपनियों द्वारा उत्पादित बल्लों के बारे में जानकारी को दर्शाती है। प्रत्येक कंपनी केवल प्लास्टिक तथा लकड़ी के बल्लों का उत्पादन करती है। प्रत्येक कंपनी इन बल्लों को ब्रांड ए अथवा ब्रांड बी के रूप में लेबल करती है। तालिका में प्रत्येक कंपनी द्वारा उत्पादित कुल बल्लों के प्रतिशत के रूप में प्लास्टिक के बल्लों की संख्या को दर्शाया गया है। यह ए तथा बी ब्रांड के बल्लों के लकड़ी के बल्लों को के अनुपात को भी दर्शाती है। प्रत्येक कंपनी का उत्पादन कुल पांच लाख पचास हजार बल्ले हैं। मैं आपको सिंपल ये जो कह रहा है उस तरीके से समझा देता हूं। जैसे कंपनी आर है, हर कंपनी का जो उत्पादन है, प्रत्येक कंपनी का उत्पादन पांच लाख पचास हजार बल्ले हैं। कंपनी आर पांच लाख पचास हजार के पचपन परसेंट अगर निकालो तो प्लास्टिक के बल्ले हैं, शेष बल्ले जो लकड़ी के हैं। ये जो ब्रांड ए और बी जो डिवाइड हो रही है ये सिर्फ लकड़ी के बल्लों की ब्रांड है। मतलब 45% को अगर इक्कीस अनुपात चार में बांटूंगा तो ब्रांड ए और ब्रांड बी के लकड़ी के बल्ले मुझे मिल जाएंगे। अब क्वेश्चन में मुझसे क्या पूछा गया है, सभी छह कंपनियों को मिलाकर ब्रांड ए के कितने लकड़ी के बल्ले बनाए गए हैं। सभी छह कंपनियों को मिलाकर ब्रांड ए के कितने लकड़ी के बल्ले बनाए गए हैं। अब देखना, बस सिर्फ ब्रांड ए के निकालने और सबके निकालने हैं। सबसे पहले मैं जैसे आर का कैलकुलेशन करता हूं, मैं कैसे करूंगा, बहुत ध्यान से देखना भैया, आप अच्छे से समझना। पांच लाख पचास हजार है बल्ले हैं, उसमें से अगर मैं आर की बात करता हूं तो पचपन परसेंट में से पैंतालीस परसेंट आ गए मेरे पास लकड़ी के बल्ले होंगे। मुझे वही निकालना है, ब्रांड ए निकालना है। ए ब्रांड में इक्कीस बल्ले हैं, कितने में से, पच्चीस में से, इक्कीस और चार पच्चीस होते हैं ना। तो ये अगर मैं इसको सॉल्व करता हूं तो आफ्टर सॉल्विंग I get, मतलब मुझे सॉल्व करने के बाद जो डेटा मिलता है वो दो लाख सात हजार नौ सौ होता है। वो फिगर होता है दो लाख सात हजार नौ सौ। इसी तरह से मैं बाकी की कैलकुलेशन भी कर सकता हूं। जैसे मेरे पास आर का डेटा आया है, मेरे को किस किस का डेटा चाहिए, मुझे एस का डेटा चाहिए, मुझे टी का भी डेटा चाहिएगा, मुझे यू का डेटा चाहिएगा, मुझे वी का डेटा चाहिएगा, मुझे डब्ल्यू का डेटा चाहिएगा, राइट। अब एस का मान अगर मैं इसी तरीके से कैलकुलेट करूंगा तो तरीका मैंने आपको बता दिया, तो आपको उसी तरीके से गणना करनी है और गणना करने के बाद जो मेरा आंसर आएगा एस में वो आएगा अट्ठासी हजार। ये मेरा एस का फिगर आ गया है। अगर मैं टी की बात करूंगा तो वो होगा बहत्तर हजार छह सौ। फिर मैं अगर यू की बात करूंगा तो वो होगा एक लाख दो हजार पांच सौ, एक लाख दो हजार पांच सौ। फिर मैं वी की बात करूंगा तो वो होगा सत्तर हजार।
और फिर डब्ल्यू की बात करेंगे तो फिगर होगा एक लाख पचास हजार। यह आपका पूरा फिगर आ चुका है कंप्लीट, राइट। अब मैं क्या करूंगा, इन सबको अगर मैं जोड़ता हूं, अगर मुझे, मुझे क्या चाहिए, इन सबका सम चाहिए ना, आर प्लस एस प्लस, देखो R plus S plus G plus U plus V plus W, मुझे इन सबका सम चाहिए। सम चाहिए तो इन सबको जोड़ने के बाद जो मुझे फिगर मिलेगा, जो संख्या मुझे मिलेगी, जो मान मुझे मिलेगा, वो छह लाख इक्यानवे हजार होगा। ये मेरा फाइनल आंसर है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या Whatsapp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।